कार्तिक शुक्ल एकादशी, आज हमारे भगवान चार महीने के बाद अब जगने जा रहे हैं। हम्म? आज उत्थान एकादशी है। ठीक चार महीने पहले जब चतुर्मास प्रारंभ हुआ था तो शयन एकादशी के दिन भगवान सोते हैं और आज भगवान जगते हैं, और इसीलिए भगवान को जगाया जाता है। हे जागने तुझा दवा कृष्ण गो वाळिया, तुझ विना धेनुमा कोण जाशे। हे जागने तुझा दवा। विभावरी शेष आलोक प्रवेश, निद्रा छाड़ी उठ जीव, बोलो हरि हरि मुकुंद मुरारी, राम कृष्ण हय ग्रीव। सो इस प्रकार चार महीने के पश्चात भगवान जगते हैं। वैसे टोटली ऐसा मान लेना कि भगवान चार महीने सो जाते हैं तो ये भी गलत है, क्योंकि भगवान चार महीने छोड़ो, भगवान चार मिनट भी यदि सो जाए ना तो ये करोड़ों करोड़ों ब्रह्मांड को चलाना चराना, हाँ, ये कौन करेगा। और वैसे भगवान की अंगानी यस्य सकलेंद्रिय वृत्ति मनते, भगवान की प्रत्येक इंद्रिया, एक एक इंद्रिया सभी इंद्रियों का काम करती हैं। वो तो सोते हुए भी काम कर सकते हैं, लेकिन भगवान के शयन एकादशी का कुछ विशेष कारण और आज उत्थान एकादशी भगवान के जगने का कुछ विशेष कारण। सो आज कार्तिक शुक्ल एकादशी तिथि है, आज भगवान, अ, उत्थान हुआ है। और आज के दिन की बहुत बड़ी महिमा यह है कि आज से भीष्म पंचक प्रारंभ हो रहा है।
भीष्म એટલે भूखा काढ़ी नाखे, मतलब राशि भी मिलती है, भूखा और भीष्म। है? महाभारत का एक ऐसा पात्र है जो सबके दिलों पर राज करता है, जो सबके मानस पटल पर राज करता है। पितामह भीष्म से अनेकों वस्तु सीखने लायक, पितामह भीष्म से हमारे जीवन को संवारने लायक अनेकों बातें हैं। तो आज पवित्र भीष्म पंचक प्रारंभ हो रहा है और पूरे महाभारत के दादा है पितामह भीष्म। तो आइए दादाजी को आज हम भी कुछ कृतांजलि, कुछ पुष्पांजलि प्रदान करके कथा की ओर आगे बढ़ेंगे। यूं तो पितामह भीष्म बारह महाजनों में से एक है। स्वयंभू नारद शंभु कुमार कपिलो मनु प्रहलाद जनक और भीष्म। सो भीष्म महाभागवत है, महाजन है और पितामह भीष्म का पूरा जीवन जो है, चरित्र बिल्कुल विशेष है। पितामह भीष्म को अब प्रारंभ से ही हम देखें तो गंगा के पुत्र, अब गंगा के पुत्र में क्या कमी होगी? साक्षात गंगा के गोद से जिसका जन्म हुआ, गंगा देवी ने जिनको संस्कार देकर पाला और बड़ा किया, शांतनु महाराज जैसे महाप्रतापी राजा के पुत्र हुए यह देवव्रत पितामह भीष्म। और फिर आगे चलकर उन्होंने अपने पिताजी की सेवा करने के लिए, दुनिया में आज का बंदा सोच भी नहीं सकता है, इतना बड़ा सेक्रीफाइस किया। इस देवव्रत ने इतना बड़ा समर्पण किया, अपना बलिदान दिया अपने पिता को प्रसन्न करने के लिए। और वो बलिदान क्या था? मैं जीवन भर तक विवाह नहीं करूंगा, अखंड ब्रह्मचर्य व्रत का पालन करूंगा और हस्तिनापुर का राजा नहीं बनूंगा। ये तीनों पितामह भीष्म बहुत अच्छी तरीके से कर सकते, वे राजा भी बन सकते थे, विवाह भी कर सकते थे और बच्चे उत्पन्न भी कर सकते थे, लेकिन एक अपने पिता को प्रसन्न करने के लिए पितामह भीष्म ने ये बलिदान दे दिया और इससे पितामह भीष्म को इच्छा मृत्यु का वरदान प्राप्त हो गया। लेकिन उनकी यह भी प्रतिज्ञा रही कि जब तक जीऊंगा, देखिए समाज को, परिवार को, संस्था को छोड़ देना बहुत आसान है, लेकिन समाज के साथ रहकर, परिवार के साथ रहकर, कभी-कभी कड़वे घूंट पीकर उस परिवार को संजो कर रखना, सजा कर रखना, है, ये बहुत कठिन है। और पितामह भीष्म ने यह किया, पितामह भीष्म ने ये दिखाया। हम क्या ना, हम छोटी-छोटी बातों में आ, आ, समाज को छोड़ देते हैं, छोटी-छोटी बातों में पत्नी पति को त्याग देती है, पति पत्नी को त्याग देते हैं, बच्चे माँ-बाप को त्याग देते हैं। हम छोटी-छोटी बातों में संस्था को छोड़ देते हैं। लेकिन एक कवि ने बहुत सुंदर कहा, ओ और ये समाज, परिवार, संस्था को छोड़ने का कारण एक दूसरे के ऊपर ब्लेम करते हैं कि वो ठीक से काम नहीं करता, उसका व्यवहार ठीक से नहीं है, वो ठीक से मेहनत नहीं करता। लेकिन एक बात ध्यान में रखें, ये जो घड़ी होती है ना, घड़ी आप रोज देखते हैं ना, घड़ी में कितने कांटे होते हैं? तीन। एक घंटे का होता है, दूसरा मिनट का होता है और तीसरा सेकंड का होता है। ठीक है। अब अब सेकंड का कांटा जितना तेज गति से चलता है, क्या मिनट का कांटा उतना तेज चल सकता है? और मिनट का कांटा जितना तेज चलता है, वो एक घंटा दो घंटे वाला कांटा क्या उतना तेजी से चल सकता है? नहीं, तीनों की स्पीड अलग है, तीनों अलग अलग गति से चलते हैं। लेकिन तीनों यदि साथ में हो तो दूसरों के बारह बजा सकते हैं। बारह बजाना जानते ना? ये तीन कांटे यदि साथ न हो तो बारह नहीं बजेगा। यदि बारह बजाना चाहते हो, विजयी होना चाहते हो, तो तीनों कांटे को साथ में रहना होगा। तीनों जब एक साथ हो जाते हैं तो बारह बजा देते हैं। तो ये मत देखें कि मेरे समाज में, मेरे परिवार में, मेरी संस्था में वो कम काम करता है, वो कम सेवा करता है, वो ज्यादा सेवा करता है। नहीं, सब लोग अपने अपने कर्म से चल रहे हैं। लेकिन जीवन में यदि विजयी होना है, क्रांति लानी है, तो साथ में रहना होगा। पितामह भीष्म ने ये दिखाया, ये समझाया, चाहे हस्तिनापुर में, उस पूरे कुरुवंश में कैसी कैसी परिस्थिति आई, लेकिन पितामह भीष्म बिल्कुल डट कर रहे और अपने प्रण के अनुसार हस्तिनापुर की रक्षा किए। और एक समय ऐसा आया कि पितामह भीष्म बिल्कुल धर्म संकट में फंस गए।
एक और हस्तिनापुर की रक्षा करने की उनकी प्रतिज्ञा, और दूसरी ओर उसी हस्तिनापुर का राजा धृतराष्ट्र और उनका बेटा दुर्योधन अधर्म कर रहे हैं। और साथ ही साथ पितामह भीष्म ने देखा कि अब दुर्योधन का विनाश होना है, अधर्म का नाश तो निश्चित होना ही चाहिए, लेकिन जब तक मैं दुर्योधन की टीम में नहीं रहूंगा, मैं दुर्योधन के पक्ष में नहीं रहूंगा, ये युद्ध नहीं करेगा और ये युद्ध नहीं करेगा तो मेरा कृष्ण, मेरा केशव इस अधर्म को नष्ट नहीं कर पाएगा। धरती पर प्रकट हो चुके हैं भगवान कृष्ण। यदा यदा ही धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत, अधर्म का विनाश करने के लिए और धर्म की स्थापना करने के लिए कृष्ण प्रकट हो चुके हैं, लेकिन युद्ध होना जरूरी है और दुर्योधन युद्ध करें, इसलिए पितामह भीष्म दुर्योधन के साथ रहे। मेरा चाहे जो होना सो हो जाए, लेकिन कृष्ण की इच्छा पूर्ण होनी चाहिए, धर्म की स्थापना होनी चाहिए और अधर्म का विनाश होना चाहिए। इस प्रकार पितामह भीष्म का संकल्प था। और फिर आप सब जानते हैं, मैं भीष्म पंचक के ऊपर कह रहा हूं, आज से एक बहुत सुंदर पर्व शुरू हुआ है। ये 5 दिन का पर्व है, बहुत सुंदर पर्व। और इस पर्व का निर्माण स्वयं भगवान कृष्ण ने किया है। स्वयं भगवान ने ऐलान किया है भीष्म पंचक। मैं आपको कथा के अनुसार बताऊं तो फिर युद्ध अवश्यंभावी हुआ और दोनों सेना तैयार हो गई। और आप सब जानते हैं कि युद्ध करते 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 8 दिन बीत गए, लेकिन पांडवों में से कोई नहीं मरा। तब 8वें दिन की रात को ये दुर्योधन पितामह भीष्म की शिविर में जाकर पितामह भीष्म को अनेकों प्रकार से कटु वचन कहता है कि हमने आपको हमारी सेना का सेनापति बनाया, इतनी बड़ी पोस्ट पर बिठाया, अब तू कौन होता है पोस्ट पर बिठाने वाला? हाँ? तू, तेरा बाप, तेरी परंपरा पितामह भीष्म के कारण तो गादी के ऊपर बैठी है, वो राजा बने हुए हैं, क्योंकि पितामह भीष्म ने यह स्वीकार नहीं किया। लेकिन दुर्योधन बड़े कठोर शब्द कहने लगा और अंत में यहां तक कह दिया, पितामह जिस थाली में खाया उसी थाली में छेद किया, आपने पांडवों का पक्ष लिया। और जब ऐसे कटु वचन दुर्योधन बोला, भीष्म नहीं रह पाए और भीष्म पूर्ण आक्रोश में आ गए, युवराज अब एक शब्द भी आगे मत कहना।
यदि तुम्हें ऐसा लगता है कि मैं पांडवों का पक्ष ले, ले रहा हूं, तो जा, तेरा ये दादा ये भीष्म आज प्रतिज्ञा करता है कि कल के दिन के युद्ध में मैं पांडवों को मार दूंगा, मैं पांचों पांडवों को, और अर्जुन मेरे सामने आया पहले अर्जुन को मारूंगा, ये मेरी भीष्म प्रतिज्ञा है। आकाश में देवता प्रकट हुए, पुष्प की वृष्टि, और यह भी कहा कि अपनी पत्नी को भेज देना, मैं वरदान भी दे दूंगा, लेकिन आज के बाद मेरे सामने ऐसे शब्द मत कहना कि मैंने छेद किया है, नमक हरामी की है। दुर्योधन चला गया, कथा से आप सब परिचित हैं। और जाकर दुर्योधन सो गया, यहाँ पांडव सो गए, लेकिन भगवान श्री कृष्ण सोच रहे हैं कि यदि सुबह हो गई और भीष्म रणभूमि में उतरे तो अपनी प्रतिज्ञा पर खरे उतरेंगे और पांडवों को मार देंगे। कृष्ण ने सोचा मेरे होते हुए पांडवों को आज भी नहीं आने दूंगा, क्या करूं क्या करूं। पहले तो पांडवों को जगाया, उठो और कुछ करो। पांडवों ने कहा करना आपको है, हैं? निमित्त मात्रम, भव्य साची, हम तो निमित्त मात्र है कृष्ण, करना तो आपको है, हैं? जाएगी लाज तिहारी मुरारी, मेरो क्या बिगड़ेगो, हमारा क्या बिगड़ेगा, लाज तो आपकी जाएगी। पांडव सो गए और भगवान कृष्ण रात भर जगे और फिर द्रौपदी को लेकर गए, और जो भी हुआ आप सब जानते हैं। पितामह भीष्म ध्यान में बैठे थे और कृष्ण ने द्रौपदी को भेजा, प्रणाम किया तो लगा कि दुर्योधन की पत्नी आई है, अखंड सौभाग्यवती भव का आशीर्वाद दे दिया। आंखें खोली तो देखा द्रौपदी। तुरंत भीष्म समझ गए कि ये काम कृष्ण का ही हो सकता है। शिविर से बाहर निकल कर देखे तो भगवान कृष्ण खड़े हैं। तब कृष्ण कहते हैं, पितामह अब मैं ये जानना चाहता हूं कि कल रात को आपने प्रतिज्ञा की पांडवों को मार दूंगा, और अभी अभी आपने द्रौपदी को वरदान दिया कि अखंड सौभाग्यवती भवः, जब तक आप जीवित हो तब तक आपके पति की मृत्यु कभी भी न हो, ऐसा आपने पांडवों को आशीर्वाद दिया। तो पितामह अब मैं ये जानना चाहता हूं कि आप किस प्रतिज्ञा को रखोगे और किस प्रतिज्ञा को तोड़ोगे। तब पितामह भीष्म कहते हैं कि कृष्ण मेरी प्रतिज्ञा तो टूटते टूटेगी, लेकिन मैं और एक प्रतिज्ञा करता हूं कि आप जो प्रतिज्ञा लेकर बैठे हो ना कि मैं कुरुक्षेत्र की रणभूमि में अस्त्र शस्त्र नहीं उठाऊंगा, तो कृष्ण आज ये भीष्म यदि आपके हाथों से शस्त्र न उठवाए कृष्ण यदि मैं आपके हाथों से अस्त्र शस्त्र न उठवाऊं तो मैं भी गंगा पुत्र भीष्म न कहलाऊं। इस प्रकार से पितामह भीष्म ने भयंकर तीन तीन प्रतिज्ञा कर ली और नौवें दिन में रणभूमि में उतरे। बिल्कुल बख्तर पहनकर अनेकों प्रकार के धनुष बाण से सुसज्जित होकर भीष्म रणभूमि में आए और यहाँ पर पांडवों को लेकर भगवान कृष्ण रणभूमि में उतरे और दोनों सेना आमने सामने और शंखनाद हुआ। भगवान श्री कृष्ण ने अपना पांच जन्य शंख बजाया। मैं तो इतना ही कहना चाहता हूं कि कृष्ण ने जो पांच जन्य बजाया ना, यदि वो शंख को किसी ने ठीक से सुन लिया होता तो भगवत गीता बोलने की जरूरत नहीं पड़ी होती। शंख की ध्वनि में इतनी ताकत थी, यदि शंख को समझ लिया होता तो युद्ध की आवश्यकता नहीं पड़ती। लेकिन शंख किसी ने नहीं सुना, दुर्योधन ने शंख नहीं सुना, कौरवों ने शंख नहीं सुना। सो शंखनाद हुआ, दोनों सेना आमने सामने घमासान युद्ध प्रारंभ हुआ। और भक्तों, विधि का विधान कुछ ऐसा कि युद्ध करते करते आज पितामह भीष्म जब प्रतिज्ञा लेकर बैठे हैं तो आज ही के दिन अर्जुन का रथ उनके सामने टकराया। पितामह भीष्म के सामने अर्जुन और पितामह भीष्म ने जो युद्ध किया है, बिल्कुल तेज गति से अपने तर्कश से बाण निकाल निकाल कर चढ़ा चढ़ा कर तेज गति से मारने लगे। ऐसा वेदव्यास मुनि कहते हैं कि मानो पितामह भीष्म की जवानी लौट आई हो। और पितामह भीष्म इतनी तेज गति से बाण निकाल रहे थे कि उनके हाथों का एक चक्र बन गया। और अठारह दिन के युद्ध में, mahabharat के अठारह दिन के युद्ध में अर्जुन को कभी पसीना नहीं आया। लेकिन आज पितामह भीष्म के बाणों को डिफेंस करने में, केवल उस बाणों से अपने आप को बचाने में अर्जुन पसीने से लथपथ। बाण तो चला ही नहीं पा रहा है, केवल आने वाले बाणों से अपनी रक्षा करने में अर्जुन पसीने से लथपथ। और भगवान श्री कृष्ण रथ चला रहे हैं और कृष्ण ने कुछ देर के बाद अर्जुन के पीछे मुड़कर देखा तो अर्जुन पसीने से लथपथ। और तुरंत भगवान श्री कृष्ण ने सोच लिया कि अब मैं कुछ नहीं करूंगा तो ये भीष्म मेरे भक्त अर्जुन को मार देगा। और उसी समय भगवान कृष्ण अर्जुन की रक्षा करने के लिए, और पितामह भीष्म भी कृष्ण के भक्त हैं, पितामह भीष्म के प्रतिज्ञा की रक्षा करने के लिए प्रबल प्रेम के पाले पड़कर प्रभु का नियम बदलते देखा, अपना मान टले टल जाए पर भक्त का मान न टलते देखा।
कृष्ण ने यह सोच लिया कि मेरा मान भले चला जाए, मेरा मेरा नाम मिट्टी में मिल जाए, लेकिन मैं अर्जुन को मरने नहीं दूंगा और भीष्म की प्रतिज्ञा को टूटने नहीं दूंगा। भीष्म ने प्रतिज्ञा की है मुझे शस्त्र उठवाने की, तो मैं शस्त्र उठवाऊंगा। और उसी समय अर्जुन की रक्षा, भीष्म के प्रतिज्ञा की रक्षा करने के लिए भगवान श्री कृष्ण वनराज केसरी सिंह की तरह हरियन घेरन होय, जना फळियाમાં कुंजर फरे, એને वहीनी वातु न होय, केहरी बच्चा ने कागड़ा। सिंह की तरह भगवान कृष्ण उस रथ से कूदे और जैसे कोई सिंह हाथी के मस्तक को फाड़ने के लिए दौड़कर चला जाए, वैसे भगवान श्री कृष्ण अर्जुन के रथ से नीचे, और नीचे एक टूटे हुए रथ का पहिया पड़ा था, उस टूटे हुए रथ के चक्के को कृष्ण ने अपने हाथों में उठाया और कृष्ण पितामह भीष्म की ओर दौड़ते हुए जाने लगे। दौड़ते हुए भगवान श्री कृष्ण पितामह भीष्म की ओर। उस समय जब भगवान श्री कृष्ण धरती पर नीचे उतरे तो धरती डोलने लगी और उस समय भगवान श्री कृष्ण इतनी स्फूर्ति में दौड़ रहे थे कि कृष्ण का पीतांबर नीचे गिर गया। दुनिया के लोग समझ नहीं पाए कि कृष्ण का पीतांबर नीचे क्यों गिरा। आचार्य गण कहते हैं कि धरती कांपने लगी कि ये धरती टिकी है धर्म के ऊपर, धरती टिकी है धर्म के ऊपर, और कृष्ण साक्षात धर्म है, और साक्षात धर्म कृष्ण आज अपनी प्रतिज्ञा को तोड़ेंगे तो ये धरती स्थिर नहीं रह पाएगी। तो धरती कहना चाहती थी कृष्ण अपनी प्रतिज्ञा मत तोड़ो। तब भगवान श्री कृष्ण को धरती को जवाब देने का टाइम नहीं था, इसलिए कृष्ण ने अपना पीतांबर धरती के ऊपर डाल दिया। धरती ने कहा मेरी लाज चली जाएगी। कृष्ण ने कहा ये ले मेरा पीतांबर, तू तेरी लाज ढक, मुझे मेरा काम करने दे, तेरा जवाब मैं बाद में दूंगा। यह इस भाव से भगवान का पीतांबर धरती पर गिरा, धरती को ढका और कृष्ण दौड़ने लगे। वर्णन यहां तक है, भगवान श्री कृष्ण जब उस रथ से कूदे, कृष्ण के रथ के वो चारों पांचों घोड़े चीखने लगे। कृष्ण के रथ के घोड़े भी कृष्ण की तरह सत्य के ऊपर चलने वाले, सत्य के मार्ग पर चलने वाले। आज कृष्ण के घोड़े के मन में हुआ कि हमारी बागडोर जिसने अपने हाथों में रखी है, आज वह कृष्ण अपना प्रण, अपनी प्रतिज्ञा तोड़ने जा रहे हैं। वह कृष्ण के घोड़े कृष्ण के सामने नहीं देख पाए और कृष्ण के घोड़े पीछे मुड़कर देखने लगे। कृष्ण के घोड़े मुड़ गए और उस समय अर्जुन रथ से नीचे उतरे और अर्जुन कृष्ण के चरणों को पकड़े कि प्रभु आप मेरे लिए अपनी प्रतिज्ञा मत तोड़िए, आप विश्व विधि जगत विदित, आप अपनी प्रतिज्ञा मेरे लिए मत तोड़िए। अर्जुन भगवान श्री कृष्ण के चरणों में, भगवान श्री कृष्ण अर्जुन के रुके रुक नहीं पाए।
कृष्ण अर्जुन को घसीटते हुए, अर्जुन ने बड़ा कसकर पकड़ के रखा, कृष्ण को नहीं जाने दूंगा, प्रतिज्ञा नहीं तोड़ने दूंगा, लेकिन कृष्ण अर्जुन को घसीटते घसीटते कितने किलोमीटर दूर लेकर चले गए। और भगवान श्री कृष्ण आज पूर्ण आक्रोश में, और कृष्ण उस रथ का चक्का लेकर धीरे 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 आगे बढ़ रहे हैं। और उस समय पितामह भीष्म दूर से देख रहे हो, कौन आ रहा है। और पितामह भीष्म ने अपना धनुष बाण चढ़ाया और बाण अब कृष्ण के ऊपर है, एक के बाद एक कृष्ण के ऊपर। आज तो भीष्म बिल्कुल वीर रस में आ चुके थे और कृष्ण भी वीर रस की चरम सीमा में पहुंच चुके थे, और एक के बाद एक अब कृष्ण के ऊपर बाण। mahabharat में लिखा है पितामह भीष्म के बाणों से भगवान श्री कृष्ण का सोने का कवच टूट गया, लटक गया, और भीष्म के बाण भगवान श्री कृष्ण के शरीर में जाने लगे। लेकिन बाण लगे लगे भगवान श्री कृष्ण अभी भी पीछे नहीं हट रहे हैं। एक और रथ के घोड़े पीछे मुड़ गए, धरती डोल रही है, अर्जुन कसकर चरण पकड़ कर रखा है, लेकिन फिर भी कृष्ण किसी के रुके रुक नहीं रहे हैं और हाथ में चक्का लेकर पितामह भीष्म की ओर चलते हुए जा रहे हैं। अनेकों बाणों की बौछारों का सामना करते हुए कृष्ण चलते चलते पितामह भीष्म के पास पहुंचे और जैसे ही भीष्म के बिल्कुल निकट पहुंच गए तब पितामह भीष्म ने कहा कि केशव आगच्छ, मैं इसी घड़ी की राह देख रहा था कि कब आप अपने हाथों में ये उठाओगे और कब मैं मेरे धनुष बाण त्यागूंगा। तो अब कृष्ण को बिल्कुल निकट आते हुए देखकर पितामह भीष्म ने अपने हाथों से धनुष बाण रख दिए और कृष्ण को प्रणाम करने लगे। और उसी मौके का फायदा भगवान कृष्ण ने उठाया। जब धनुष बाण रख दिए तब कृष्ण अर्जुन से कहते, अर्जुन देख क्या रहे हो, उठाओ अपना गांडीव और पितामह भीष्म की छाती को छल्ली कर दो। और उसी समय कृष्ण के कहने पर अर्जुन ने अपना गांडीव उठाया और एक के बाद एक, एक के बाद सर्पों के समान पितामह भीष्म के शरीर में अर्जुन बाण मारने लगे। पितामह भीष्म निहत थे, दोनों हाथ में अस्त्र शस्त्र नहीं, और अर्जुन के एक के बाद एक, एक के बाद एक बाण लगने लगे। सैकड़ों, कुछ ही घड़ी में अर्जुन ने सैकड़ों बाण पितामह भीष्म के शरीर में डाल दी। mahabharat में लिखा है कि सोई की नूक रखने की भी जगह पितामह भीष्म के शरीर पर नहीं बची। इतने बाण अर्जुन ने पितामह भीष्म के शरीर में मारे और जब इतने सारे बाण भीष्म के शरीर में लगे तब भगवान कृष्ण का नाम लेकर जैसे कोई आकाश ही धरती पर गिर जाए, आकाश से कोई पर्वत धरती पर गिरे, वैसे पितामह भीष्म मरे नहीं, धरती पर धराशायी हुए।
और जैसे ही भीष्म धरती पर गिरे, mahabharat का युद्ध मानो पॉज हो गया, बिल्कुल थम गया, मानो समय रुक गया, वातावरण रुक गया, पवन बहना छोड़ दिए और लाखों लोग वहां पर बिल्कुल स्तब्ध हो गए। क्या हुआ? भीष्म गिरे। आज तक कोई स्वप्न में भी नहीं सोच सकता कि भीष्म गिरेंगे, लेकिन आज भीष्म गिरे हैं। यह बात जब सबको पता चली, सब लोग अपने अपने हथियार छोड़कर अपने अपने रथ से नीचे उतरकर पितामह भीष्म के पास आने लगे। आज धराशायी हुए कुरुकुल के सरताज, आज धराशायी हुए कुरुकुल के सरताज, उनको अभिवंदन करे सारा विश्व समाज, सारा विश्व समाज। श्वेतयात्मा श्वेतयात्मा श्वेतयुग श्वेत के शयावेश, कहाँ दिखे इस लोक को ऐसा वीर विशेष, ऐसा वीर विशेष। रक्त सना हर तीर है, अश्रु भरा हर नैन, रक्त भरा हर तीर है, अश्रु भरा हर नैन। रुंधा रुंधा हर कंठ है, रुंधा रुंधा हर बैन, रुंधा रुंधा हर बैन। और अर्जुन ने छुवे चरण, लिए हृदय में घाव। अर्जुन ने छुवे चरण, लिए हृदय में घाव। कृष्ण खड़े करबद्ध हो, ऐसा प्रेम प्रभाव। पितामह भीष्म का ऐसा प्रेम प्रभाव। सो इस प्रकार भरत पुंगव गंगा पुत्र भीष्म कुरुक्षेत्र की भूमि पर धराशायी हुए। सभी, सारी कुरुक्षेत्र की भूमि ने, सभी वीर योद्धा ने पितामह भीष्म को प्रणाम किया। अर्जुन का हृदय विदीर्ण, अर्जुन ने पितामह भीष्म को प्रणाम किया। लेकिन आश्चर्य तो यह था कि अखिल ब्रह्मांड नायक भगवान कृष्ण भी पितामह भीष्म को प्रणाम कर रहे थे। साढ़े चार सौ वर्ष की जिन, जिनकी आयुष्य थी, साढ़े चार सौ वर्ष की जिनकी उम्र थी, ऐसे बूढ़े पितामह भीष्म आज शरशैया पर सोए हुए हैं। और पितामह भीष्म ने उस समय दुर्योधन को इतना ही कहा कि दुर्योधन, मैंने तुमसे कि तुम्हारे बाप से आज तक कुछ मांगा नहीं है, लेकिन मैं आज एक वस्तु मांगना चाहता हूं। बोले क्या? बोले मुझे अकेला छोड़ दो, मुझे एकांत में यहां पर बैठने दो। सारे कौरव pandav अपने अपने स्थान पर चले गए और कुछ दिन के पश्चात पितामह भीष्म ने अर्जुन को बुलाया। अर्जुन पितामह भीष्म के पास कुछ दिन के बाद जब धरती पर गिरे, कुछ दिन के पश्चात अर्जुन आए और अर्जुन फूट फूट कर रोने लगे, पितामह मैंने अन्याय किया, मैंने आपके हाथों में धनुष बाण नहीं थे और मैंने आप पर बाण मारे, मुझे क्षमा कर दीजिए। पितामह भीष्म कहते हैं, बेटा क्या मैंने कम अन्याय किया है? मेरे अन्याय के सामने अर्जुन तुम्हारा कोई अन्याय नहीं। और अर्जुन बेटा अर्जुन, तुम्हारे ये बाण मुझे तो फूलों की शैया लग रहे हैं, हैं? बेटा, बेटा भी कभी अपने पिता को मार सकता है? तुमने मुझे मारा नहीं बेटा, तुमने मुझे फूलों की शैया पर सुलाया है।
तुम चिंता मत करो। लेकिन अर्जुन ये ये करते करते आज का दिन आया, कार्तिक शुक्ल एकादशी है। अब आज के दिन की घटना सुनिए। आज का दिन आया और आज के दिन पितामह भीष्म ने कहा कि बेटा अर्जुन, मुझे प्यास लगी है। दुर्योधन गया, जाओ अपने घर पर, हमारे घर पर फिल्टर का पानी लेकर आओ। भीष्म ने कहा फिल्टर का नहीं, जिस अर्जुन ने मुझे यह शैया दी उसी अर्जुन से मैं पानी पीऊंगा। और उसी समय अर्जुन ने अपने गांडीव पर बाण चढ़ाया और वहां इस प्रकार से बाणों को अर्जुन ने मारा कि वहां से गंगा प्रकट हुई। आज भी आप कुरुक्षेत्र में जाओ ना, तो कुरुक्षेत्र की भूमि में अर्जुन के द्वारा प्रकटित गंगा है। तो आज के दिन पितामह भीष्म ने पानी मांगा था और अर्जुन ने गंगा प्रकट की और पितामह भीष्म ने मां गंगा का गंगा जल धारण किया। और इसलिए कहते हैं, मां गंगा आशीष दे आकर सुत के पास, मां गंगा आशीष दे आकर सुत के पास, आज गिरा हो भूमि पर, आज गिरा हो भूमि पर जो कोई आकाश, जो कोई आकाश। मां गंगा प्रकट हुई। मां गंगा प्रकट होकर अपने बेटे को, भीष्म तो उनका लाडला है, अपना बेटा है, अपने लाडले को, बेटे भीष्म को गोद में रखकर मां गंगा ने जल पिलाया, जल धारण कराया। और जल पिलाने के बाद मां गंगा ने कहा कि बेटा चलो भी, अब ये संसार अपने रहने के लायक नहीं है, तुम मेरे साथ चलो। तब पितामह भीष्म कहते हैं कि मां, मुझे अभी भी कुछ काम करने बाकी है।
अभी भी मुझे कुछ कार्य मेरे अधूरे हैं। अब मां का स्वभाव, मां गंगा ने अपने बेटे भीष्म को कहा कि बेटा, लेकिन तू ये बाणों की सैया पर, शर सैया पर तुझे कष्ट नहीं होगा? पितामह भीष्म इतना ही कहते हैं कि मां, मां मेरा तो पूरा जीवन ही कष्टमय बीता है, मेरा तो जीवन ही इन कष्टों के बीच में बीता है। जीवन के अंत में कुछ कष्ट सहन करके भी मैं मेरे कार्य को पूर्ण करूं, फिर मैं आपके पास आऊंगा। और इस प्रकार पितामह भीष्म कहते हैं, आज से युधिष्ठिर महाराज को ज्ञान प्रदान करना प्रारंभ किए। तो ये भीष्म पंचक आज के दिन पितामह भीष्म ने पानी मांगा था। ये, ये बूढ़े बाप ने, ये दादा ने आज तक किसी से कुछ मांगा नहीं, इसने जीवन में केवल दिया, दिया और दिया, लेकिन आज जीवन में प्रथम बार और वो अपने, अपने प्राण प्रिय पुत्र पौत्र अर्जुन से जल मांगा। अर्जुन ने गंगा जल पिलाया और आज से पितामह भीष्म ने युधिष्ठिर को ज्ञान प्रदान करना प्रारंभ किया। भक्तों, जब, अ, पितामह भीष्म ने जल मांगा, यूं तो अर्जुन ने जल पिला तो दिया, लेकिन उस समय भगवान श्री कृष्ण वहां पर खड़े थे और उस समय भगवान श्री कृष्ण ने निवेदन किया कि पितामह भीष्म, आपने विवाह नहीं किया है और यूं तो जो विवाहित होते हैं उनके संतान होते हैं, उनके बच्चे होते हैं, तो कोई पुत्र पौत्र बच्चे अपने पिता का, अपने दादा का तर्पण करते हैं, श्राद्ध करते हैं, जल पिलाते हैं। लेकिन हे पितामह भीष्म, आपने धर्म के खातिर विवाह नहीं किया, अतः मैं आज ऐलान करता हूं कि आज कार्तिक शुक्ल एकादशी के दिन भीष्म ने जल मांगा है। इस दुनिया में आज से यदि कोई 5 दिन तक पितामह भीष्म को जल प्रदान करेगा, पितामह भीष्म को अर्घ्य प्रदान करेगा, उसे मेरा धाम वैकुंठ और मेरी शुद्ध भक्ति प्राप्त होगी। भगवान श्री कृष्ण ने ऐलान कर दिया। तो कृष्ण के ऐलान करने से, और कृष्ण और एक श्लोक बताया, ये श्लोक आप देख सकते हैं। सत्यव्रताय शूचये गांगेयाय महात्मने भीष्माये तत्तदाम्यर्ध्य आजन्म ब्रह्मचारिणे, आजन्म ब्रह्मचारिणे। इस मंत्र के द्वारा कार्तिक शुक्ल एकादशी से लेकर पूर्णिमा तक यह 5 दिन यह मंत्र बोलकर पितामह भीष्म को जो अर्घ्य प्रदान करेगा और ये भीष्म पंचक व्रत का जो पालन करेगा, उसकी सारी मनोकामना पूर्ण होगी, इवन उसे मेरा धाम और मेरी शुद्ध भक्ति प्राप्त होगी। सो भक्तों, ये है कथा और ये है स्वयं भगवान श्री कृष्ण के द्वारा प्रतिपादित भीष्म पंचक व्रत। यह व्रत एकादशी से पूर्णिमा तक चलता है। पितामह भीष्म इसी 5 दिन युधिष्ठिर महाराज को ज्ञान प्रदान किए और इसलिए हमें ये 5 दिन व्रत रहना चाहिए। व्रत के कुछ नियम है। पहला नियम, इस एकादशी से लेकर पूर्णिमा तक, क्योंकि पितामह भीष्म अखंड ब्रह्मचारी थे, इसलिए इन 5 दिनों में ब्रह्मचर्य व्रत का पालन करना चाहिए। एक। दूसरा, रोज या प्रतिदिन, अ, इस 5 दिन में पंचगव्य खाकर ही अपने दिन बिताने चाहिए। गाय के पंचगव्य होते ना, दूध दही माखन, 5 गव्य, 5 प्रकार की गाय की वस्तु। तो आज दूध लिया तो केवल दूध, कल दही लिया तो केवल दही, ऐसे एक एक दिन में गाय का एक गव्य, तो पंचगव्य 5 दिन में लेकर इस व्रत को किया जाता है। या फिर, अ, निर्जल, निर्जला, सजला या सफला, अ, होकर इस 5 दिन के व्रत को किया जाता है। और इन 5 दिनों में भगवान को 5 प्रकार के फूल अर्पण करने चाहिए। एकादशी के दिन, आज के दिन कमल का फूल, द्वादशी के दिन बिल्व पत्र, त्रयोदशी के दिन अत्तर, अ, चतुर्दशी के दिन जावा फूल या गुड़हल का फूल, और, अ, पूर्णिमा के दिन, इस व्रत के 5वें दिन मालती का फूल। अब यदि आपके मन में हो कि ये फूल कहाँ से लाएँगे, तो यदि फिजिकली नहीं ला सकते तो एटलीस्ट मन से इन फूलों को भगवान के चरणों में अर्पण करना चाहिए।
तो इस प्रकार इन 5 दिनों में हम यह व्रत रहते हैं तो पितामह भीष्म ने जो भक्ति की है वही भक्ति हमें प्राप्त हो जाएगी। इसलिए ये भीष्म पंचक की बड़ी महिमा है। और भक्तों, इन 5 दिनों में क्योंकि पितामह भीष्म ने युधिष्ठिर महाराज को शास्त्रों का ज्ञान दिया था, इसलिए इन 5 दिनों में पितामह भीष्म की कथा या पितामह भीष्म की स्तुति सुनने की महिमा है। सो ये है भीष्म पंचक। और यदि कोई भीष्म पंचक व्रत रहता है तो फल क्या मिलता है? बहुत सारे फल हैं। सबसे पहले असीम महिमावंत सर्व फल प्रदायी कार्तिक व्रत का पालन नहीं किया, ये, ये एक महीने का कार्तिक व्रत है ना, तो एक महीने तक यदि कोई कार्तिक व्रत का पालन नहीं किया और केवल ये 5 दिन भीष्म पंचक व्रत रह जाता है तो पूरे कार्तिक व्रत का फल उसे प्राप्त हो जाता है। एक। दूसरा, निह संतान, जिसको संतान नहीं है या जिसको है तो नहीं के बराबर, चौथा माला खाली है, भजन भक्ति करते नहीं, तो जो नी संतान है या जो जिसके बच्चे भजन नहीं करते, और यदि वे यह भीष्म पंचक व्रत का पालन करते हैं तो नी संतान संतान वाले हो जाते हैं और जिनको संतान है वे संतान भक्त बन जाते हैं। अपने बच्चों को संस्कार देने के लिए भी यह व्रत किया जाता है। यह व्रत करने से सुख और सम्मान में वृद्धि होती है जो आपको नहीं चाहिए। आप तो सब शुद्ध भक्त हैं, शुद्ध भक्त अमानी न मान देन होते हैं, मेरे जैसे को तो चाहिए भाई, हमें तो, हाँ, तो जिसको सुख और सम्मान चाहिए उसे ये व्रत करना चाहिए। और यह व्रत करने से स्वास्थ्य उत्तम बनता है। अपना शरीर स्वास्थ्य, आप गारंटी लिख दीजिए, ये 5 दिन भीष्म व्रत का जो पालन करेगा इक्कीस में कभी डॉक्टर के पास नहीं जाएगा, लेकिन करेगा ठीक से तो, हाँ। और फिर लंबी आयु की प्राप्ति होती है। पितामह भीष्म साढ़े चार सौ वर्ष तक जिए, तो पितामह भीष्म का की स्मृति में ये भीष्म पंचक व्रत करते हैं तो भीष्म की आयुष्य हमें प्राप्त हो जाती है। तो इस प्रकार आज से यह भीष्म पंचक प्रारंभ हुआ है। संक्षिप्त में मैंने भीष्म पंचक के विषय में निवेदन किया।